ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube Channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको होली के बारे में जानकारी दूंगा। होली के दिन कौन सा ऐसा योग बन रहा है जो आपकी मनोकामना पूरी करने वाला योग है, जिस वजह से आप बेहद ही भाग्यशाली हैं। इस बार होली पर तीन महाशुभ योग बन रहे हैं, जिसकी वजह से कई राशियां जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। साथ ही होली के कुछ उपाय भी बताऊंगा, वह उपाय भी आपको जरूर करने हैं। जो भी चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। आप सभी जानते हैं होली का दिन सबसे पवित्र दिन होता है, बड़ा दिन होता है। इस दिन हम जो भी उपाय करते हैं उस उपाय का विशेष फल हमें प्राप्त होता है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार सभी ग्रह समय समय पर अपनी राशि बदलते रहते हैं। ग्रहों के राजकुमार बुध लगभग 25 दिनों के अंतराल पर एक से दूसरी राशि में गोचर करते हैं। बुध ग्रह का राशि परिवर्तन होने से हर एक राशि के जातक पर इसका प्रभाव अवश्य ही पड़ता है। बुध को वाणी, व्यापार और बुद्धि के कारक ग्रह माना जाता है। बुध 26 मार्च को सुबह दो बजकर के उनतालीस मिनट पर मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे। मेष राशि में पहले से ही देवताओं के गुरु बृहस्पति मौजूद हैं। इस तरह से मेष राशि में दोनों ग्रहों की युति होगी। 12 साल बाद मेष राशि में बुध और गुरु की युति हो रही है। गुरु एक राशि में करीब एक वर्ष रहते हैं। इस प्रकार एक राशि में दोबारा आने में करीब 12 वर्ष का समय लगता है। मेष राशि में गुरु बुध की युति कई राशियों को लाभ पहुंचाने वाली है। 12 वर्षों के बाद गुरु और बुध की युति आपके लग्न में हो रही है, जिस वजह से आपको विशेष लाभ मिलेगा मेष राशि वालों को। दोस्तों, अब मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। देखो, इधर देवगुरु बृहस्पति की और बुध की युति बन रही है, इधर गज केसरी योग बनेगा, गज केसरी योग बनने जा रहा है और साथ ही मंगल और शनि का योग भी बनने जा रहा है। यह योग इतने प्रभावशाली, इतने प्रभावशाली हैं कि इनकी वजह से आपकी किस्मत बदल जाएगी। शनि और मंगल का ये योग चल रहा है और उसके बाद में ये योग बनने वाले हैं, जिसकी वजह से बेहद ही लाभ मिलेगा। इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करें, भगवान को आप बेलपत्र, भांग धतूरा समर्पित करें, गेहूं के दाने शिवलिंग पर चढ़ाएं, धतूरे का फल शिवलिंग पर चढ़ाएं, भगवान का गन्ने के रस से अभिषेक करें, खीर का प्रसाद भगवान शिव को समर्पित करें, 5 दीपक भगवान शिव के सामने जलाएं।
गेहूं की बाली भगवान शिव को समर्पित करें। साथ ही इस दिन पूर्णमासी होती है तो सत्यनारायण भगवान की पूजा का बड़ा महत्व होता है। इस दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है। जीवन में आ रही सारे कष्ट और सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। सत्यनारायण भगवान की पूजा करने से पुत्र की इच्छा पूरी होती है, धन की इच्छा पूरी होती है। जीवन में जो भी परेशानी आ रही है सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं अगर आप पूर्णमासी के दिन, होली वाले दिन भगवान की पूजा करते हैं। इस दिन जो व्यक्ति होलिका दहन की परिक्रमा का बड़ा महत्व होता है, जो व्यक्ति होलिका दहन की परिक्रमा करते हैं और परिक्रमा करते हुए होलिका दहन में कुछ चीज़ें डाल देते हैं, उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। जैसे होली की परिक्रमा करते हुए होलिका दहन में चावल डाल देने चाहिए। होली की परिक्रमा करते हुए होलिका दहन में एक नारियल डाल देना चाहिए। अपनी इच्छा बोल करके सूखा गोला लें, उसमें मिठाई भरें, अनाज भरें और उसका मुख बांधें और इसे आप जलती हुई होलिका में डाल दें। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, इस दिन कई राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली हैं। जैसे मेष राशि, बारह वर्षों के बाद गुरु और बुध की युति आपके लग्न में हो रही है। ऐसे में इस राशि के जातकों को पुत्र का योग है, धन का योग है, कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी, लाभ के अवसरों वृद्धि होगी, नौकरी पेशा जातकों को नए मौके मिलेंगे, व्यापार करने वालों को अच्छा मुनाफा मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। वही मिथुन राशि वालों को बड़ा लाभ मिलने वाला है। मिथुन राशि वालों को व्यापार में लाभ मिलेगा, धन की प्राप्ति होगी, बिजनेस आपका बहुत अच्छा चलेगा। जिन कार्यों में आपको परेशानी आ रही है, रुकावटें आ रही हैं, आपके कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। धीरे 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 स्थिति आपकी बहुत ही शुभ हो जाएगी। आने वाले समय में कई प्रकार के लाभ आपको मिलेंगे। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए गुरु बुध की युति दसम भाव में हो रही है। ऐसे में कर्क राशि वालों को व्यापार में बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, नौकरी में तरक्की मिलेगी, प्रमोशन मिलेगा, रिश्तेदारों का साथ आपको मिलेगा, व्यापार में उन्नति मिलेगी व पुत्र प्राप्ति के योग भी बनेंगे। आने वाला समय आपके लिए खुशियों भरा रहने वाला है। जीवन में हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा, धन बढ़ेगा, व्यापार आपका अच्छा चलेगा। अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए ये योग खुशियां लेकर के आने वाला है। तीसरी राशि है बेहद ही भाग्यशाली। चौथी जो राशि है वो सिंह राशि। सिंह राशि वालों को बड़ा लाभ मिलेगा। यानी पहली मेष राशि, दूसरी मिथुन राशि, तीसरी कर्क राशि, चौथी है सिंह राशि। सिंह राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। सिंह राशि वालों को पुत्र का लाभ है, धन का लाभ है, व्यापार अच्छा चलेगा। नौकरी पेशा लोगों को कामयाबी मिलेगी। पांचवी राशि है तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए बुध गुरु की युति बहुत ही कारगर सिद्ध होगी। लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, धन लाभ के मौके मिलेंगे। जो लोग नया काम करना चाहते हैं उनके लिए आने वाला समय बेहतरीन रहेगा। अविवाहित जातकों को विवाह के प्रस्ताव आएंगे, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी व धीरे धीरे कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। आने वाले समय में विशेष लाभ आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों, अगली जो राशि है जिसका योग बहुत ही अच्छा है वह राशि है आपकी धनु राशि। धनु राशि वालों को विशेष लाभ मिलने वाला है। धनु राशि भाग्यशाली राशियों में से एक है। धन का लाभ है, पुत्र का योग है, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, व्यापार अच्छा चलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, तरक्की मिलेगी, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर होंगे। आने वाला समय आपके लिए खुशियों भरा रहने वाला है। कई प्रकार के लाभ आपको मिलने वाले हैं। धन का लाभ है, व्यापार आपका अच्छा चलेगा तथा जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानी। अगली जो राशि है जिसका योग बहुत ही अच्छा है, जिसके जीवन में पुत्र और धन का योग शुरू हो चुका है, वह है मकर राशि। मकर राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। मकर राशि भाग्यशाली राशियों में से है। मकर राशि वालों को पुत्र का लाभ है, धन का लाभ है, व्यापार अच्छा चलेगा, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा। स्वास्थ्य का विशेष रूप से आप ध्यान रखें, पैसा कहीं ज़्यादा ना फंसाएं। उसके बाद में कुंभ राशि और मीन राशि, ये राशियाँ हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहेंगी, जिनके लिए यह पर्व खुशियाँ लेकर के आने वाला है। आने वाले समय में आपको लाभ ही लाभ मिलेंगे। दोस्तों, जीवन में कई प्रकार के अवसर आपको ऐसे मिलेंगे जिनकी आपको प्रतिज्ञा थी, जिसकी आप बाट देख रहे थे, भाई ये अवसर हमारे कब आएंगे, जीवन में हमें कब मान सम्मान मिलेगा, तरक्की के योग कब बनेंगे, तो वह समय आपका आ चुका है। आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। जो उपाय आपको बताएं वो उपाय आपको करने हैं। साथ ही रात को माता लक्ष्मी और भगवान गणेश जी की पूजा जरूर करें, जिससे आपके योग और ज़्यादा प्रबल हों। तो ये उपाय बहुत ही चमत्कारी है और ये दिन बड़ा सिद्ध दिन होता है। इस दिन अगर उपाय करते हैं तो जीवन में यश, वैभव सब कुछ प्राप्त होता है। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। महाकाल भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे, आपको मान सम्मान मिलेगा, यश मिलेगा। ओम नमः शिवाय।